हालो दोस्तों मेरा नाम है बिने और आप लोग देख रहे हैं उबने टेक तो मैं आज आप लोगो बताने जा रहा हूँ स्रीराम ट्रांसपोर्ट फाइनन्स कंपनी लिमिटेट का फिक्स्ट इपूजिट डेट के बारे में तो रिसेंटली स्रीराम ट्रांसपोर्ट फाइनन्स लिमिटेट जो है इसने अपना फिक्स्ट इपूजिट डेट जो है वो चेंज कर दिया है तो क्या है नया अपडेट में मैं आप लोग को फूल डिटेल ने बताने जारूं तो चलिए स्टार्ट करते हैं तो हम लोग आ चुग है स्रीराम ट्रासपोर्ट फाइनन्स कमपनी का ओपसल वेबसाट में तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हूँ यह जो कमपनी है यह लोन देता है यहाँ पर आप लोग देख सकते हूँ कॉमर्शेल लोन प्रोवाइड कर रहा है फिर लाइप अपनी जो है यह Fixed Deposit भी आप लोग्को प्रोवाइड करता है ठीक है तो अगर आप लोग Fixed Deposit करना चाहते हूँ यह नॉरमल Fixed Deposit से जो आप लोग्को बैंक में करते हो उससे ज्यादे आप लोगको इंटरेस्ट देता है ठीक है यह आप से पैसा लेता है और दुसरों को loan देता है वो ही fixed deposit में आप लोग को देता है return में ठीक है तो बहुत ही अच्छा rate of interest यहां पर provide कर रहा है और इसमें जो है आप लोग को अच्छा खासा interest मिल जाएगा तो चलिए देखते हैं इसका fixed deposit rate तो यहां पर आप लोग को deposit के उपर click करना है और हम लोग IND AA plus or stable by Indian rating and research ठीक है तो यहां पर आप लोग को अच्छा rating मिल जा रहा है यह fixed deposit के उपर ठीक है और आप लोग देख सकते हूँ earn up to 8.90% per annum including 0.50% per annum for senior citizen and 0.1% for women deposit rate तो यहां पर आप लोग देख सकते हूँ earn transport finance FD rate interest rate on fixed deposit or renewal with effective from 14th October 2022 से effective है non cumulative और cumulative दो पार्ट में divided है ठीक है non cumulative मतलब monthly, quarterly, happily, yearly basis में इसमें आप लोग को पैसा मिलेगा और cumulative जो है इसमें at the time of maturity आप लोग को पैसा मिलेगा ठीक है और यहां पर आप लोग देख सकते हो period monthly basis quarterly, happily, yearly basis पर यहां पर आप लोग को मिलने वाला है non cumulative में ठीक है और rate per annum at monthly rest ठीक है effective yield और maturity value for 5000 रुपेश ठीक है यह calculation किया गया है ठीक है और आप लोग देख सकते हो 12 month का 6.78, 6.82, 6.88, 7% उसी तरह cumulative में 6.78 और 7% effective है ठीक है और maturity value जो है 5000 के उपर 5350 ठीक है 18 months का उसी तरह यहां पर आप लोग देख सकते हो 7.06, 7.11, 7.17, 7.30 और cumulative deposit यहां पर आप लोग देख सकते हो और maturity जो होगा हो है 5555 ठीक है 24 months का यहां पर आप लोग देख सकते हो 7.25, 7.30, 7.37, 7.50, 7.25, 7.78 for cumulative और maturity जो है 575 ठीक है उसी तरह यहां पर आप लोग देख सकते हो 30, 36 months, 42 months, 48 months और 60 months के लिए एफेक्टिव है तो आप लोग देख सकते हो जो monthly basis में अगर आप लोग करते हो तो interest rate कम मिल रहा है quarterly basis में थोड़ा ज़्यादा फिर happily फिर yearly basis में यहां पर थोड़ा ज़्यादा आप लोग को मिल जाएगा ठीक है क्योंकि monthly basis में आप लोग interest ले लेते हो इसलिए interest थोड़ा घड जाता है monthly basis में और quarterly business में उसी तरह, happily business में उसी तरह यहां पर आप लोग देख सकते हो, ठीक है, और यहां पर दिया गया है, additional interest rate of 0.5% per annum will be paid for senior citizen, completed age होगा, 60 years above होना चाहिए, और additional interest rate of 0.25% per annum will be paid on all renewals, where the deposit is mature, ठीक है, अगर आपका deposit mature हो चुका है, तो 0.25% यह एक्स्टा देगा, और additional 0.15% per annum will be paid to employee of Sriram group companies and their relative, ठीक है, यहां पर मिल जाएगा, और additional interest of 0.10 per annum will be paid to women depositor, आप लोग देख सकते हो, extra interest rate आप लोगो मिलेगा, यह सब cases में, additional interest on bulk deposit is withdrawn, ठीक in multiples of 1,000, subject to a minimum 5,000 होना चाहिए, ठीक है, minimum 5,000, उसके उपर आप लोग जितना चाहो कर सकते हो, और cumulative deposit can be renewed for maturity value, ठीक है, और overview में यह सब आप लोग देख सकते हो, फिर feature है, क्या-क्या feature है, fixed deposit का यह सब आप लोग देख सकते हो, एक बार, और क्यों स्रीराम टांस्पोर फाइन THANK YOU